हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope भाई हमेशा की तरह आप लोग गर्दा उड़ा रहे हो। और आज गर्दा उड़ाने के लिए जो हम फ़ोन लेके आए हैं भाई वो है Redmi 13 Pro Plus। काफ़ी लोगों का डिमांड था कि इस फ़ोन का रिव्यू करना है। वैसे हम लोग का इसका जो सिग्नेचर कलर है पर्पल वाला वो नहीं मिल पाया, तो हम वाइट कलर लिए और पर्सनली बोले तो हमको वाइट कलर ज़्यादा पसंद आया इसका, क्योंकि भाई ये अलग ही फील देता है। डेफिनेटली अलग जितने भी वाइट कलर्स हैं उससे अलग फील देता है। और अभी तक हमको एक चीज़ रियलाइज़ हुआ है कि इसमें फिंगरप्रिंट नहीं आता है ग्लॉसी डिज़ाइन होने के बाद भी। तो हम इसको टेस्ट करने वाले हैं, देखने ये वाले हैं कि ये फ़ोन जो है कैमरा के मामले में कितना गर्दा उड़ाता है। वैसे इस फ़ोन में दो चीज़ है जो फ्लैगशिप वाला आपको मिल जाता है। एक है इसमें आपको फ्रंट में गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन है, और दूसरा भाई ये I P sixty eight certified है, मतलब कि स्प्लैश रेसिस्टेंट आप इसको बोल सकते हो। अगर बैटरी का बात करें तो इसमें आपको फाइव थाउजेंड मिलीएम का बैटरी है, और भाई बॉक्स में आपको वन ट्वेंटी what का सुपर फास्ट चार्जर मिल जाता है। कंपनी का क्लेम ये करना है कि 19 मिनट में फ़ोन ये जीरो से हंड्रेड आपको कर सकता है, जो कि एक बहुत छोटा नंबर है, तो आप बहुत फास्ट इसको चार्ज कर सकते हो। एंड मैं आपको बताने वाला है कि बैटरी इसका कितना चला, हम इसमें सिम वगैरह सब कुछ लगा चुके हैं। हमको इसका एक और चीज़ था जो काफ़ी इंप्रेस किया, वो इसका डिस्प्ले। डिस्प्ले में आपको 6.67 इंच का डिस्प्ले मिल जाता है, कर्व डिस्प्ले है, 1800 नीट्स का पीक ब्राइटनेस है, और हाई ब्राइटनेस मोड में I guess 1000 to 1200 nits के अप्रॉक्स में आ जाता है। आउटडोर विजिबिलिटी काफ़ी बढ़िया है, रिफ्रेश रेट वगैरह में 120 हर्ट्ज़ का मिल जाता है, एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट है, नेटफ्लिक्स यूट्यूब सब पे आपको सपोर्ट मिल जाएगा, और डुअल स्पीकर भी है। तो ये सब चीज़ देख के हम बोल सकते हैं कि इंटरटेनमेंट के लिए तो ये फ़ोन काफ़ी अच्छा है, और आउटडोर में आप कैमरास वगैरह यूज़ करते हो तो भी आपको काफ़ी अच्छा आउटपुट मिलने वाला है। और दो चीज़ है जो हमको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। पहला ये कि इसमें एंड्रॉयड 13 आता है, इस प्राइस सेगमेंट में आपको एंड्रॉयड 14 आना चाहिए था, और इसमें काफ़ी ज़्यादा ब्लोटवेयर्स मिलता है, जो कि मी यू आई का आपको पता है कि भाई ये सब चीज़ जो है काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छे अच्छे फ़ोन्स को बहुत डाउन फील करवाता है। इसके अंदर प्रोसेसर मिलता है डायमेंसिटी 7200 अल्ट्रा, भाई नाम तो एकदम अल्ट्रा है लेकिन वैसा कुछ खास नहीं है कि अल्ट्रा वाला फील दे। तो ये काफ़ी अच्छा वैसे प्रोसेसर है डे टू डे लाइफ वाले यूज़ के लिए। इस प्राइस सेगमेंट में आपको और भी अच्छा अच्छा प्रोसेसर मिल जाता है। गेमिंग वगैरह के लिए ये फ़ोन बिल्कुल भी हम रिकमेंड तो आपको नहीं करने वाले हैं। अगर कैमरास की बात करें तो रियर में भाई तीन कैमरा है, लेकिन मेन एक ही कैमरा है 200 मेगापिक्सल का सैमसंग का एच पी थ्री सेंसर, और ये सेंसर अच्छा है, कैपेबल है, इनफ है जो इस प्राइस सेगमेंट में मिल जा रहा है। One by one point four inch का सेंसर है ये, और ये एफ वन पॉइंट सेवन अपर्चर के साथ आता है। इसमें आपको ओ I S भी मिल जाता है, और ये कैमरा जो है कैपेबल है, तो इसका फोटोज़ देखते हैं।
तो अगर आप प्राइमरी कैमरा मतलब वाइड एंगल के फ़ोटोज़ का बात करोगे तो हम यही बोल सकते हैं कि हमको सेटिस्फैक्शन लेवल जो है हंड्रेड में बस सिक्सटी परसेंट का ही कह सकते हैं। ग्रीन्स कभी कभी बहुत ज़्यादा ग्रीन करता है, कभी फेड आउट हो जाता है, तो थोड़ा सा ये सब चीज़ जो है ना शाओमी को ऑप्टिमाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि खासकर अगेंस्ट the light वाले फ़ोटोज़ काफ़ी ज़्यादा फेड आउट हुआ है। शाम को लिया गया शॉट में ग्रीन थोड़ा नेचुरल है, कभी बहुत ज़्यादा बूस्ट कर दे रहा है, तो डे टाइम में ठीक ठाक ही फ़ोटोज़ आपको मिलता है। और इवन ह्यूमन सब्जेक्ट्स का अगर बात करेंगे तो वहाँ पे आप देखो कलर्स एकदम कुछ अजीब ही हो गया है, वाश्ड आउट जैसा फील कर फील देता है। तो कलर्स कहीं से भी नेचुरल किसी साइड से हमको नहीं लगा। लो लाइट में लिया गया शॉट ठीक ठाक था, वहाँ पे मतलब बोल सकते हैं कि काम चलो आपको शॉट मिल जाएगा। और जो हम लोगों ने फ्लैश के साथ भी फोटोज़ लिया था वो भी अच्छा था, लेकिन डे टाइम फोटोज़ में हमको कहीं से भी ये नहीं बोल सकते सेटिस्फैक्शन मिला।
भाई अल्ट्रा वाइड नाम का है आठ मेगापिक्सल वाला, F two point two aperture वाला, तो हम इस चीज़ को तो उतना रिकमेंड नहीं करेंगे, लेकिन आप फोटोज़ देख सकते हो।
तो अगर आप फोटोज़ देखोगे तो पहला चीज़ आपको नोटिस करने को मिलेगा कि ऑलमोस्ट सारा फ़ोटोज़ फेड आउट है, नॉइज़ है हर जगह शैडोज़ में, डे टाइम में, खासकर अगेंस्ट द लाइट में। और ग्रीन्स जो है कभी-कभी अच्छा रहता है, कभी कलर बूस्ट कर देता है। तो भाई यहाँ पे भी कंसिस्टेंसी बिल्कुल भी नहीं है। सेम जगह का चार फोटो ले रहे थे तो चारों जगह अलग अलग कलर्स दिख रहा था। तो कुछ इस तरीके का आपको अल्ट्रा वाइड है, कॉर्नर पे आपको शार्पनेस नहीं मिलेगा। शाम का टाइम कुछ कुछ फोटोज़ लिए वो अच्छा आया था, लेकिन डे टाइम में हम जिस टाइम पे एक्सपेक्ट किए थे कि अच्छा फोटोज़ आएगा उस टाइम पे बिल्कुल भी नहीं। खासकर फेस टोन देखो आप, पूरा ब्लोन आउट कर दिया है स्काई वगैरह सब कुछ को, और अगर जूम करोगे तो भाई बिल्कुल भी नहीं आएगा क्लैरिटी वगैरह। लो लाइट में आप फोटो से बेटर ना ही लो, हर फोटो में आपको नॉइज़ तो दिखना ही दिखना है। नाइट मोड वैसे तो मिल जाता है लेकिन उतना भी यूज़फुल नहीं है, बस Social media पे रख सकते हो फोटोज़। अच्छा है कि फ्लैश आप यूज़ कर सकते हो। एक चीज़ और अच्छा लगा कि भाई आप जूम करोगे तो आपका फ़ोटोज़ फटेगा नहीं। ये फोर एक्स का जूम था, यहाँ पे आपको क्वालिटी ठीक ठाक है। उससे बेहतर था कि मैक्सिमम जूम लेवल टेन एक्स दिया गया है, ट्वेंटी एक्स देकर डंडी नहीं मारा है। टेन एक्स पे भी आप काम चलाओ फोटोज़ जो है ले सकते हो। ओ I S अच्छे से काम करता है, इसलिए काफ़ी स्टेबल आपको शॉट्स यहाँ तक मिल जाएगा।
तीसरा कैमरा भी है दो मेगापिक्सल का, लेकिन तीस हज़ार के फ़ोन में भाई दो मेगापिक्सल का कैमरा है, इसके बारे में बात ना ही करें तो बेहतर है। फ्रंट कैमरा का बात करते हैं तो फ्रंट कैमरा आपको जो है सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है F two point five aperture के साथ।
तो फ्रंट कैमरा का फ़ोटोज़ आप देख सकते हो, फेस चिकना करता है और कलर्स में कोई भी यहाँ पे कंसिस्टेंसी लेवल का कोई चीज़ नहीं है। पोर्ट्रेट मोड अच्छा खींचता है, एज सिलेक्शन वगैरह वो सब ठीक है, उसमें कोई इशू नहीं है। बट वॉश्ड आउट कलर और फेड आउट होना वो तो कॉमन चीज़ है ऑलमोस्ट सारे फोटोज़ में। इवन जो हम लोगों ने लो लाइट में फोटोज़ लिया वो थोड़ा हमको ठीक लगा, उसमें क्वालिटी वगैरह लगभग ठीक ठाक आप बोल सकते हो। दोनों में कलर शिफ्टिंग भी कम है, मल्टीपल लोगों को भी ये ले, ले पाता है फोटोज़ वगैरह में। और फ्लैश भी आप यूज़ कर सकते हो, डिस्प्ले फ्लैश वो काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है, इवन डार्क सिचुएशन में भी हम लोगों ने फोटोज़ लिया था। तो फ्रंट कैमरा भी यहाँ पे काफ़ी कॉम्प्रोमाइज्ड है।
तो हम लोग काफ़ी ऊपर आ चुके हैं यहाँ शूट करते करते, एंड नीचे का व्यूज़ देखो, ये पूरा हम लोग पैदल चढ़ के आए हैं और हम लोग यहाँ पे अल्ट्रा वाइड पे स्विच नहीं कर सकते क्योंकि, क्योंकि इसमें स्विचिंग सपोर्टेड नहीं है।
तो यहाँ तक स्टेबलाइजेशन हमको बढ़िया लगा था, कलर्स वगैरह यहाँ पे थोड़ा ठीक था, डायनेमिक रेंज भी ठीक ठाक था। शेडोज़ वाले पार्ट में आपको नॉइज़ ऑलमोस्ट दिखेगा और एक दो जगह हमको फोकस हंटिंग दिखा है, आप देख सकते हो, मतलब थोड़ा बहुत है, बहुत ज़्यादा फोकस हंटिंग का कुछ ऐसा हमको दिखा नहीं। स्टेबलाइजेशन अच्छी अच्छा था तो क्वालिटी अच्छा दिख जाता है। लो लाइट में भी ओ I S की वजह से जिटरिंग इफेक्ट, वॉबल इफेक्ट नहीं दिखता है, तो हमको ये चीज़ पसंद आया। डे टाइम में आप बोल सकते हो फोर के सिक्सटी एफ एस का कोई सपोर्ट नहीं है, कैमरा कभी भी आप स्विच नहीं कर सकते हो। लो लाइट में भी ठीक ठाक वीडियोस ले सकते हो, इवन आप ten eighty P sixty F S भी रिकॉर्ड कर सकते हो, उसमें भी आपको स्टेबलाइजेशन ठीक ठाक मिल जाता है। डायनेमिक रेंज यहाँ पे हम थोड़ा सा लग बोलेंगे कि और बेहतर हो सकता था। शेडोज में नॉइज़ आपको हर जगह पे हर सेटिंग में दिख जाएगा। Ten eighty P thirty F P S भी आपको यहाँ पे ले सकते हो, लेकिन इस जगह पे भी आप कैमरा स्विच नहीं कर सकते हो, तो ये सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो अगर अल्ट्रा वाइड के वीडियोज़ का बात करें तो यहाँ पे ऑलमोस्ट हर जगह पे कॉर्नर पे आपको नॉइज़ लेवल्स तो देखने को मिल जाएगा और स्टेबलाइजेशन ठीक ठाक है, डायनेमिक रेंज ओकेइश है, जैसा आप आठ मेगापिक्सल वाला अल्ट्रा वाइड से एक्सपेक्ट कर सकते हो, कुछ खास आपको नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे हम एक ही चीज़ बोल सकते हैं कि भाई यहाँ पे भी Xiaomi ने आपके साथ क्या किया गया है, तो भाई आप कह सकते हो। और लो लाइट का भी कुछ वैसा ही सिचुएशन है। बेटर है कि आप लो लाइट में अल्ट्रा वाइड पे वीडियोस रिकॉर्ड ना ही करो, क्वालिटी आपको देख ही सकते हो, नॉइज़ से लेके हर चीज़ बिल्कुल भी आपको क्वालिटी यहाँ पे नहीं मिलेगा।
तो फ्रंट कैमरा का बात करें तो ये ten eighty P sixty F P S support करता है, उसके अलावा ज़्यादा कुछ आपको मिलेगा नहीं। और फोर के का यहाँ कोई सपोर्ट नहीं है, ऑडियो क्वालिटी कुछ इस तरीके का आने वाला है, इसमें कोई कैमरा स्विचिंग नहीं है, किसी भी कैमरा में आप कभी भी स्विच नहीं कर सकते हो। ये अगेंस्ट द लाइट आप देख ही रहे हो, पीछे स्काई ब्लोन आउट हो रहा है, तो बहुत अच्छा डायनेमिक रेंज इसमें आपको नहीं मिलने वाला है। और ये ten eighty P thirty F S जहाँ पे थोड़ा सा बेटर हमको स्टेबलाइजेशन दिख रहा है, और बेटर है कि आप इसे में रिकॉर्ड करो क्योंकि थोड़ा सा स्टेबलाइजेशन भी अच्छा है और डायनेमिक रेंज थोड़ा सा बेहतर हुआ है यहाँ पे। तो हम लोग काफ़ी ऊपर आ चुके हैं guys, ten eighty P thirty F S का ये वीडियो आप देख रहे हो फ्रंट कैमरा से, against the light with light कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, चेहरा को प्रायोरिटी देता है वीडियो इसका। और फ्रंट में कुछ इस तरीके का आपको वीडियो मिलने वाला है अगर आप लो लाइट वगैरह में वीडियो शूट करते हो तो। नॉइज़ आपको हर जगह मिलेगा। ये सब एरिया देख रहे हो आप, ओवर एक्सपोज हो रहा है, फेस काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट कर दिया है, तो ऐसा ही कुछ मिलने वाला है। कुछ ज़्यादा हाई एक्सपेक्टेशन आप इसमें मत रखना लो लाइट में, खासकर डे टाइम में चलो ठीक है काम चल भी जाता है आपका, बट लो लाइट में बहुत ज़्यादा सब कुछ ब्लोन आउट ब्लोन आउट आसपास का चीज़ दिखने वाला है। और अगर हम फेस पे प्रॉपर लाइट का बात करें तो भी आप देखोगे ये सब एरियाज पूरा ब्लोन आउट हो चुका है। तो कुछ इस तरीके का ही वीडियो रहेगा आपको।
तो सिंपल सा कैमरा इंटरफेस मिल जाएगा जो जनरली Xiaomi के फ़ोन्स में जैसा होता है। डॉक्यूमेंट रीडर है गया, 200 मेगापिक्सल मोड हो गया, वीडियो सेटिंग हो गया, फोटो मोड हो गया, पोर्ट्रेट मोड हो गया, सिंगल कैमरा है इसमें पोर्ट्रेट मोड में कुछ अलग ऑप्शन, प्रो मोड, पैनोरमा, ये सब सेटिंग्स अलग से आपको मिल जाता है।
तो आज का स्क्रीन ऑन टाइम देखो और बैटरी देखो, इसका एक रीज़न सबसे बड़ा पता है क्या है, यहाँ पे देखो आप, मतलब इसका जो गेट ऐप्स जो ऐप है वही सबसे ज़्यादा बैटरी कंज्यूम कर लिया है। तो ये सब चीज़ जो है ना, Xiaomi को ये सब चीज़ पे ध्यान देना थोड़ा ज़्यादा ज़रूरी है। भले ही आप चार्जिंग स्पीड फास्ट दे दो, लेकिन एक घंटा स्क्रीन ऑन टाइम में आपका बैटरी आधा हो जा रहा है, तो भाई ये सोचने वाली बात है।
तो अगर फाइनल लाइन हमसे पूछा है तो भाई ये फ़ोन जो है एक अच्छा फ़ोन है, लेकिन ये फ़ोन जो है कैमरा के लिए नहीं है। ऑलमोस्ट हर जगह आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। मार्केट में अवेलेबल काफ़ी सारे और फ़ोन्स हैं, अगर आपको कैमरा देखना है तो वो सब आप फ़ोन देख सकते हो। एस ट्वेंटी वन एफ ई आता है, मोटो का आता है फ़ोन, नथिंग फ़ोन वन भी आ जाता है, तो वो सब कहीं ना कहीं इससे बेटर कैमरा दे देता है। तो हम ये तो नहीं बोल सकते ये फ़ोन गर्दा उड़ाता है, लेकिन आप गर्दा जरूर उड़ाइए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।